अस्सलाम वालेकुम MB cutting stiching में आज मैं आपको बताऊंगी खुला kurta cutting karne ka tarika, इसका तीरा किस तरह लिया जाता है और कंधा कितना रखा जाता है। इसकी cutting करने का तरीका आपको मैं वीडियो में बताऊंगी। वीडियो को आपने पूरा देखना है। तो मैंने ये फ्रंट और बैक को प्रेस करके बिछा लिया है। इसके नीचे बैक है और ऊपर फ्रंट है, दोनों को मैंने बिछा लिया है और मैंने कुर्ते की लेंथ रखनी है जी साढ़े उनतालीस इंच। आधा इंच मैंने ऊपर का मार्जिन छोड़ा है और नीचे जो आपने जितना बॉर्डर रखना है घेर से आप वो छोड़ेंगी। तो ऊपर से मैंने जो इसका है वो आधा इंच मार्जिन रखा है। तो जी तेरह इंच इसका तीरा है और तेरह का हम रखेंगे साढ़े छः और आधा इंच इसमें प्लस करेंगे मार्जिन। तो सात इंच पे मैंने निशान लगाया है। ये हमारा सिलने के बाद तीरा तैयार होगा जी तेरह इंच। तो सात वाले निशान से आपने यहाँ पे रखना है जी, मैं आपको बताती हूँ। कंधा डाउन करने के लिए पौना इंच आपने रखना है। तो पौना इंच पे मैंने निशान लगाया है। यहाँ पे मैंने तीन इंच का जो है खुला गला बनाना है, इसका कॉलर लगाना है उस पर बैन, और यहाँ पे मैं तीन इंच रखूँगी। तो तीन पे मैंने निशान लगाया और तीन और ये जो हमने तीरे का सात का निशान लगाया है इसको हमने इस तरीके से रेब मिला देना है। इस निशान को इस तरीके से मिलाना है। ये हमारा कंधा डाउन का निशान होगा। और अब हमने जी अपना कंधे का नाप लेना है। यहाँ से हमने अपने कंधे का नाप जो chakor kandhacutting करना है तो वो हमने नाप लेना है। आठ इंच का तैयार बाजू है तो यहाँ पे हमने पहले रखना है, जहाँ पे मैंने निशान लगाया है कंधा डाउन का यहाँ से, तो यहाँ पे हमने आधा इंच का मार्जिन रखना है, क्योंकि यहाँ पे हमारी जो सिलाई आएगी तीरे पे आधा इंच का मार्जिन रखने के बाद यहाँ से आपने साइज़ लेना है नीचे। तो यहाँ पे जो हमारा जो कमीज़ का जो कंधा है वो तैयार होगा आठ इंच पे, तो हमने साढ़े सात इंच पे निशान लगाना है। आधा इंच इसका मार्जिन होगा तो आपने साढ़े सात पे निशान लगाना है। तो यहाँ पे मैंने साढ़े सात का निशान लगा दिया है, नीचे से आधा इंच मार्जिन भी होगा। तो इस वाले निशान को हम ये जो चेस्ट वाला भी निशान होगा हमारा, यहाँ पे हमारी लेंथ होती है कंधे की, उस वही निशान हमारे चेस्ट का आता है, वहीं से हम चेस्ट का साइज़ लेते हैं। तो यहाँ पे हम लगाएंगे जी चेस्ट का निशान बाईस इंच हमारी ये चेस्ट रखनी है, तो मैंने ग्यारह पे निशान लगा दिया है। तो इस वाले निशान को हम कर देंगे इस तरीके से सीधा। इस निशान को हम सीधा करेंगे और हम अब ये जो हमारे कंधे का निशान है लेंथ में, इसको भी हम इसके साथ मिला देंगे। इस निशान को इस तरीके से हम मिला देंगे, सीधा कर देंगे।
तो अभी हम लेंगे जी अपनी शर्ट की जो हमारी चौड़ाई हमने रखनी है, शर्ट की चौड़ाई का हमने रखना है जी चौबीस इंच मैंने इसका घेरा रखना है तो बारह पे हम इसकी ये डबल कमीज़ है तो बारह पे मैं निशान लगाऊंगी और उसके बाद मैंने इसकी फैशन पट्टी लगानी है तो आधा इंच मार्जिन रखूँगी। और चेस्ट वाले निशान से यहाँ पे मैं लगाऊंगी जी, यहाँ पे अपनी जो कमर का निशान लगाना है वो लगाना है जी, साढ़े चौदह इंच पे मैंने लगाया है। इसकी मैंने जो चाक हैं वो छोटे रखने हैं। कुर्ते को आपको पता है कि कुर्ता हमेशा बंद अच्छा हो लगता है, उसके चाक छोटे होते हैं। तो आप पंद्रह भी रख सकती हैं, चौदह भी रख सकती हैं। मैंने सोलह साढ़े चौदह इंच पे मैंने निशान लगाया है। तो अब हम इसकी हिप रखेंगे जी, हमने हिप रखनी है जी तेईस इंच। तो मैंने यहाँ पे साढ़े ग्यारह इंच का निशान लगा दिया है। तेईस इंच इसके हिप हैं और चौबीस इंच का इसका घेरा है। तो चेस्ट वाला जो निशान है वो हिप वाले निशान के साथ आपने इस तरीके से मिला देना है। यहाँ से हम इसको इस तरीके से मिला देंगे। इसका कोई फिटिंग का साइज़ नहीं होता। यहाँ पे कुर्ता जो होता है वो खुला कुर्ता, उसकी सीधी ही इस तरीके से इसका cutting होती है, सिलाई भी इसकी सीधी होती है। तो यहाँ पे मैं ये वाला जो हिप वाला निशान है वो घेरे वाले निशान के साथ मिला दूँगी, जो चौबीस इंच का घेरा है तो वहाँ से मैंने इस निशान को इसके साथ मिला दिया है। तो यहाँ से हम क्या करेंगे जी, यहाँ से लाइन लगाएंगे, बाहर निकालेंगे और यहाँ पे मैं एक इंच का मार्जिन लूँगी। तो इसी मैंने स्केल की मदद से, यानी कि ये स्केल जो है एक इंच का ही होता है, तो मैं यहाँ पे इसका एक इंच के मार्जिन की बाहर की लाइन भी लगा लूँगी। तो यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी ये जो हमारा बाजू का कंधा है वो कितना है। ये यहाँ से देखिए आधा इंच का मार्जिन आएगा। यहाँ से मैं आपको समझाती हूँ ये कंधे की मैंने कितनी cutting की है। तो ये आपने जितना आपका बाजू का साइज़ है आपने लेंथ में बाजू इतना रखना है। और यहाँ पे अगर आठ इंच का मैं कंधा बना रही हूँ तो यहाँ पे आपने आठ इंच का निशान लगाना है। ये देखिए मैंने आधा इंच का मार्जिन इसके लिए छोड़ा है, आधा इंच का पौने इंच का आपने यहाँ पे मार्जिन छोड़ना है। तो तैयार आपने कंधे पे निशान लगा लेना है। यहाँ पे देखिए यहाँ पे हमारी cutting आएगी, यहाँ पे हमारी सिलाई आएगी। ये जो हमारी सिलाई का निशान है वहाँ पे आपने इस तरीके से रखना है। बंद वाली साइड बाजू की जो है वो इस तरीके से रखी और यहाँ पे आपने देखा है ये जो नीचे लाइन आ रही है यहाँ पे हमारी हो जाएगी cutting. ये तो हमारी cutting की लाइन है और ये वाला जो मैंने निशान लगाया है यहाँ पे हमारी सिलाई आएगी। तो ये देखें ऊपर का जो निशान लगा हुआ है ये ये तो कट जाएगा ना, यहाँ पे सिलाई यहाँ पे cutting का है और नीचे जो मैंने आधा इंच नीचे निशान लगाया है ये हमारा जी निशान होगा सिलाई का। इस तरीके से यहाँ पे हमारी सिलाई आएगी। तो ये देखिए इस हिसाब से हमारा जो कंधा है बिल्कुल पूरा आएगा। यहाँ पे हम कट लगाएंगे और कट लगा के इस तरीके से बाजू की फिटिंग यानी कि सिलाई आ जाएगी। तो इस तरीके से आप cutting करेंगी, पैमाइश करेंगी तो आपके कंधे में कोई फ़र्क नहीं आएगा। तो यहाँ पे हम कर देंगे इसकी cutting.
तो इसका जो है फ्रंट और बैक की कोई डीप कटिंग नहीं होती और अलग से भी नहीं होती। आपने दोनों कपड़ों की, ये देखिए मैंने फ्रंट और बैक दोनों को बिछाया, आपने दोनों की एक साथ कटिंग कर देनी है, फ्रंट और बैक की कटिंग नहीं आती। तो यहाँ पे आपने तीरे को भी ज़्यादा बड़ा नहीं रखना। ये देखें अगर आप आप देख रही होंगी कि चौबीस इंच घेरा है और तीरा तेरह इंच है तो कुर्ता खुला है ना, तीरा तो वही होगा जो हमारी आम शर्ट का तीरा होता है, तो तीरा वही होगा। तो यहाँ पे इस तरीके से आपने कर देनी है कटिंग। तो यहाँ पे जो इसका कट है, कट मैं बाद में लगाऊंगी, इस वाली जगह का कट है जो वो सिलाई में लगाऊंगी। यहाँ पे जो मैंने मार्जिन वाला कपड़ा का निशान लगाया वहाँ से भी हम कर देंगे कटिंग। तो यहाँ पे लगा देंगे हिप वाली जगह पे हम कट, और यहाँ पे भी हमारी जो चेस्ट वाली जगह है यहाँ पे भी हम कट लगा देंगे। तो इस तरीके से आपने शर्ट की कटिंग करनी है। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि ये देखें कंधे को इस तरह से किस तरह आपने लगाना है। ये देखें इस तरीके से हमारा जो है कंधा आएगा। यहाँ पे कटिंग हो चुकी है और नीचे आधा इंच का मार्जिन है और देखें यहाँ से भी नीचे भी इधर से भी आधा इंच का मार्जिन आएगा। तो यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं आएगा, हमारा कंधा बहुत अच्छे तरीके से यहाँ पे यानी कि सिलाई में फिट आएगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी करें। मिलते हैं एक और वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।